हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो स्टूडेंट्स, आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है आपका रसायन विज्ञान MP बोर्ड के लिए, ठीक है। तो मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से रसायन विज्ञान पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जो बच्चे अभी हमसे जुड़ रहे हैं वो अच्छी बात है, लेकिन जो नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, आपका पहला जो पाठ है इसके अंदर, पाठ नंबर फर्स्ट, वो है आपका ठोस अवस्था, ठोस अवस्था, ठीक है, जिसे हम स्टूडेंट्स क्या कहते हैं English में, सॉलिड स्टेट, सॉलिड स्टेट। तो ध्यान रखना है आपको कि ठोस अवस्था और सॉलिड स्टेट चैप्टर हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स, इसके अंदर जो आपको फर्स्ट हेडिंग लगानी है वो है आपकी क्या, परिचय, परिचय, ठीक है। क्या है स्टूडेंट्स हेडिंग? परिचय, जिसे हम इंट्रोडक्शन कहते हैं। देखो बच्चों, परिचय किस बारे में बताता है हमें? परिचय इस बारे में बताता है कि हमें चैप्टर के अंदर पढ़ना क्या है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, मेरे साथ लिखेंगे ठोस पदार्थों के लक्षण, यानी कि हम इसके बारे में किसके बारे में पढ़ेंगे, इस जो चैप्टर है ये वाला ठोस अवस्था आपका, तो इसमें हम किसके बारे में पढ़ेंगे, ठोस, जो ठोस हैं वो कैसे होते हैं, असंपीड़ित, यानी कि हम इसको दबा नहीं सकते हैं। तो मेरे साथ आपको लिखना है ठोस पदार्थों के लक्षण, ठोस पदार्थों के लक्षण, ठोस पदार्थों के लक्षण कैसे होते हैं स्टूडेंट्स, असंपीड़ित, ठीक है, असंपीड़ित, असंपीड़ित, ठीक है, कॉमा दृढ़ यानी कि कठोर, ठीक है, दृढ़ कैसे होते हैं, दृढ़ होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो ठोस पदार्थों के लक्षण होते हैं बच्चों वो कैसे होते हैं, असंपीड़ित, यानी कि इनको हम दबा नहीं सकते और इसी वजह से ये क्या होते हैं, कठोर होते हैं, ठीक है। आगे लिखेंगे ठोसों के परमाणु, लिखेंगे ठोस पदार्थों के परमाणु, ठोस पदार्थों के परमाणु, ठोस पदार्थों के परमाणु, ठीक है, कॉमा अणु, परमाणु कॉमा अणु कैसे होते हैं बच्चों, सघन होते हैं, सघन संकुलित होते हैं, सघन संकुलित, सघन संकुलित होते हैं, सघन संकुलित होते हैं, ठीक है। और आगे लिखेंगे ये प्रबल बंधों द्वारा, ये प्रबल बंधों द्वारा, प्रबल बंधों द्वारा जुड़े रहते हैं, प्रबल बंधों द्वारा जुड़े रहते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत? चलो, तो ये थे अपने, हाँ, प्रबल बंध का मतलब होता है बच्चों मजबूत बंध, ठीक है, क्या होता है? मजबूत बंध, ठीक है, मजबूत बंध यानी कि मजबूती से जुड़े रहते हैं बच्चों ये, ठीक है। इसके बाद आपको जो हेडिंग लगानी है वो है ठोसों के लक्षण। वैसे मैंने बता दिया कि असंपीड़ित और दृढ़ होते हैं, फिर भी स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी तो रह ही जाती है, ठीक है। हाँ, तो अब आपको क्या करना है, मैं स्लाइड चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। हाँ, अब आपको हेडिंग लगानी है बच्चों ठोसों के लक्षण, ठोसों के लक्षण, ठोसों के लक्षण। इसमें बच्चों आपको फर्स्ट हेडिंग लगानी है, वो क्या है, ये निश्चित द्रव्यमान, आयत और आकार के होते हैं। तो लिखेंगे मेरे साथ में, ये निश्चित द्रव्यमान, ये निश्चित द्रव्यमान कॉमा आयतन, आयतन इनका बच्चों कैसा होता है, नियत होता है, ठीक है, आयतन व आकार के, व आकार के होते हैं, ठीक है। उसके बाद है सेकंड पॉइंट बच्चों, वो क्या है, अंतरा आणविक दूरियां बहुत कम होती हैं। तो लिखेंगे आप अंतरा आणविक दूरियां, अंतरा आणविक दूरियां बहुत कम होती हैं, बहुत कम होती हैं, ठीक है। अंतरा आणविक दूरियां बहुत कम होती हैं, यानी कि इनके जो अणु हैं उनके बीच मध्य में जो दूरी होगी वो कैसी होगी बच्चों, बहुत ही ज़्यादा कम होगी। कुछ इस तरीके से मैं आपको डायग्राम में बता देता हूँ। तो मान लीजिए मैंने आपसे पूछा कि भाई आपके पास एक द्रव है, एक ठोस है, तो इनमें से कौन सा ठोस होगा? तो बच्चों ये वाला जो होगा वो कैसा होगा, ठोस, और ये वाला जो होगा वो कैसा होगा, आपका द्रव, ठीक है। द्रव में जो अणु होते हैं वो थोड़े दूर दूर होते हैं। और गैस की बात करें तो गैस के अंदर बच्चों अणु जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा दूर दूर होते हैं, ठीक है। गैस के अंदर जो अणु होते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं मैं मार्क कर दिया है मैंने, तो गैस के अंदर जो अणु होते हैं बच्चों वो कैसे हैं, बहुत ही दूर दूर होते हैं, ठीक है। इसके बाद बच्चों आपको हेडिंग लगानी है ठोसों का वर्गीकरण, यानी ठोसों को हम किस तरीके से विभाजित कर सकते हैं, ठीक है। तो हेडिंग लगाएंगे आप ठोसों का वर्गीकरण। तो मैं पेन चेंज कर लेता हूँ बार बार पे वही। तो हेडिंग लगानी है बच्चों ठोसों का वर्गीकरण, ठोसों का वर्गीकरण, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ठोटों जो ठोस जो हैं इनको हम इनकी आकृति के आधार पर, इनकी आकृति और प्रकृति के आधार पर हम इनको दो रूप में विभाजित कर सकते हैं। पहला तो है बच्चों आपका क्रिस्टलीय ठोस और दूसरा है आपका अक्रिस्टलीय ठोस। तो आप लिखेंगे पहला है आपका अक्रिस्टलीय ठोस, अक्रिस्टलीय ठोस और दूसरा है आपका बच्चों क्रिस्टलीय ठोस, क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। तो अब आपको हेडिंग लगा लेनी है बच्चों। क्रिस्टलीय ठोस थोड़े इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखिएगा अपने बोर्ड एग्जाम के लिए। तो बोर्ड एग्जाम के लिए बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हेडिंग लगाएंगे सबसे पहले हम क्या, क्रिस्टलीय ठोस, क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। क्या हेडिंग लगाएंगे, क्रिस्टलीय ठोस, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे क्रिस्टलीय ठोस निश्चित ज्यामिति व आकार दर्शाते हैं। तो नंबर ए पॉइंट लिख सकते हैं यहाँ पर, जो स्टूडेंट्स आपके क्रिस्टलीय ठोस हैं, क्रिस्टलीय ठोस जो हैं बच्चों आपके, वो क्या होते हैं, निश्चित ज्यामिति, निश्चित ज्यामिति व निश्चित ज्यामिति व आकार दर्शाते हैं। तो लिखेंगे मेरे साथ में बच्चों, दर्शाते हैं, ठीक है। अब आपको समझ में आया, यानी कि इनकी जो ज्यामिति होगी स्टूडेंट्स, ज्योमेट्री कहते हैं जिसे English में, वो कैसी होगी, निश्चित होगी, ठीक है। एक फिक्स ज्यामिति के होंगे और आकार भी कैसा होगा, फिक्स होगा, ठीक है। यानी कि मैंने कह दिया कि कुछ इस तरीके का स्क्वायर, कुछ इस तरीके का ट्रायंगल, तो ये ठोस हो सकता है पूरा, ठीक है। इसकी ज्यामिति बता सकते हैं हम कि टेट्राहेड्रल होगी, ठीक है, ये चतुष्फलकीय होगी या कैसी होगी। तो इस तरीके से ज्यामिति और आकार इसके दोनों कैसे हैं, नियत हैं, ठीक है, निश्चित होते हैं। उसके बाद बच्चों आपका सेकंड पॉइंट है इसमें, नंबर बी पॉइंट जो लिखेंगे आप वो ये है कि यह निश्चित और अभिलाक्षणिक ताप पर पिघल जाते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे आप यह निश्चित, यह निश्चित और अभिलाक्षणिक ताप पर, अभिलाक्षणिक ताप पर पिघल जाते हैं। समझ में आया ना, अभिलाक्षणिक ताप पर पिघल जाते हैं, पिघल जाते हैं। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ चुका होगा कि क्रिस्टलीय ठोस क्या कहते हैं कि और क्या होते हैं, ठीक है। बोर्ड के अंदर ये जो क्वेश्चन है बच्चों, ये क्वेश्चन करीबन तीन नंबर का आता है। आपसे पूछता है कि क्रिस्टलीय ठोस जो हैं आपके, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस के मध्य अंतर बताइए। तो आप यहाँ से क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस के मध्य अंतर बता सकते हैं। बच्चों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आऊँगा अक्रिस्टलीय ठोस। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए। All the very best, thank you so much. अगली वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं।